मुंबई और आसपास के सीटों का चुनाव है आपका आंकलन महाराष्ट के चुनाव और देशबर के चुनाव के बारे अब तक क्या है हम इसे शुरुआ करना देखें जहां तक महाराष्ट का सवाल है मैं ऐसा मानता हूँ कि चार चरणों के मतदान के बाद हम लोग बहुत सैटिस्वाइड है संतुष्ट है हमको यह लगता है कि लोगों ने भरपूर समर्थन मोदी जी को और हमारे महायूति को दिया है और पाच्वा चरण में मुंबई में तो मुंबई करके मन में मोदी जी है इसलिए मुंबई कर तो मोदी जी के साथ ही जाएंगे तो पाच्वा चरण तो हमारे लिए सबसे अच्छा होगा मुझे नहीं लगता कि हम लोग नीचे जाएंगे हम लोगों ने जो हमारा 2014 और 2019 में जो इस प्रकार से हमने परफार्मस किया है वही परफार्मस हमारा 2014 में भी होगा सब 2014 और 2019 के बाद से इस दिदिया काफी बदल गहीं खास करें 2019 के बाद से तीन अलग अलग समिगार और राजनिती के देखे हैं हमारा आसमे कभी उसका इलेक्टोरिल टेस्ट नहीं हुआ कभी कोई चुनाव नहीं गूए तो लोगों के मन में एक संभ्रम है कि जो नया गडबंदन बना है नेता साथ में आगे क्या उनके मतदाता भी उनके कहने परक्रांजिक्वी पार्टियों को वोट करेंगे अपने पुरा तो नहीं देखा है आपने मैनें एक मैनेज किया है देखिए कभी भी 100% ट्रांसफर नहीं होता है क्योंकि हमारे साथ शिवसिन आई है कुछ लोग तो दो जी के साथ रुके होंगे हमारे साथ NCPI है कुछ लोग तो शरत पवार जी के साथ रहे होंगे तो इसलिए 100% ट्रांसफर तो नहीं होता है लेकिन मैं ऐसा मानता हूँ कि अच्छे तरीके से वोट ट्रांसफर हुआ है और हमारे दोस्तों का जहां तक सवाल है तो बीजेपी की वोट ट्रांसफर करने की कैपसेटी उन दोनों से ज्यादा है तो BJP का वोट बहुत अच्छे तरीके से उनको ट्रांसफर हुआ है, इसलिए मुझे लगता है कि निश्ची तुरूप से हमको वीजे मिलेगा। जब बोट ट्रांसफर की बात आती है तो फिर अलग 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 तरीके से लोग अपील भी कर रहें, कुछ गयर राजडितिक लोग भी है जो अपील कर रहें कि फला पार्टी को या अपला नेता को या अपला केंडियेट को वोट किया जाए, इसमें पुसमें पेल एक वीड को ध्यान में आ रहा है, जिस प्रकार की तुष्टी करन की निती चल रही है, और विशेश रुप से उद्धो ठाकरे जी, जो अपने आपको पहले हिंदुतवादी कहते थे, वो जिस प्रकार का तुष्टी करन कर रहे है, ये बहुत आश्चरी की बात है, देखिए एक समय था, हमारे शिवसेना प्रमुक हिंदु रुदय समराट बड़ासाब ठाकरे जी, अपने भाशन की शुरुवात करते थे, मेरे तमाम हिंदु बहनों, भाईयों और माताओ, उद्धो ठाकरे जी भी उसी प्रकार से शुरुवात करते थे, इंडी गडबंधन की पहली सभा म सारे नेताओने का हिंदु शब्द छोड़ दो, उन्होंने हिंदु शब्द छोड़ दिया, वो हिंदु शब्द का उच्चारण नहीं करते, उसके बाद तुष्टिकरण की निती यहां तक पहुच गई, कि अब उनकी रैलियों में अल्लाहु अक्बर के नारे लगते हैं और टिपू सुल्तान जिन्दाबाद के नारे लगते हैं, उससे आगे यह लोग बढ़ गए, उनकी रैलियों में मुंबई बमकान का आरोपी, यह उनका स्टार प्रचारक बनता है, और हद तो वो हो जाती है कि जब उध्धो ठाकरे जी की रैलियों में पाकिस्तान के प्रचार के जाते हैं, तो यह तुष्टी करण की निती बिल्कुल चल रही है, और अब जिस वीडियो की आपने बात कही, वोट जिहाद की बात की जा रही है, वोट जिहाद, और बकाइदा तन्जीम को बुला कर, और उनके सामने कहा जा रहा है, जो मोदी को हरा सकता है, मोदी को हराना यह हमारी प्रथमिकता है, मोदी को हराने के लिए वोट जिहाद की बात चल रही है, मैं अपील करना चाहता हूँ, अगर इस प्रकार से वोट जिहाद की बात चल रही है, तो जो सारे राष्ट्र भक्तन नागरिक है, उनको मेरी अपील है, यह लोक तंत्र का और कार्यशील प्रधान मंत्री मोदी जी को चुनकर लाने के लिए आप भी ये दिखा दीजिए कि वोट जिहाद नहीं चलेगा, वोट का यग्य चलेगा, वोट का समर्पड चलेगा और वोट के यग्य में हमारी समिधा के रूप में अपने वोट काम समर्पड करेंगे. अपीले की को वोट दे, तो बाला थाब ठाकरे के उस बयान को लोग याद कर रहे हैं, सुचल मीडिया पर बठी जगों पे, कि अगर कॉंग्रेस की तरफ मेरा पार्टी जाती है, मेरी पार्टी कॉंग्रेस की विचल पार इतना अपनी दुकान बंग कर दिगा, उस पोस्टर्स को और हाथ के पंजे को वोट दिनी की तो अपील हों कैसे देखते हैं, देखिए जो प्रधान मंत्री जी उद्धो ठाकरे की सेना को नकली शिवसेना करे या नकली सेना करे, इसका कारणी यह है, उद्धो ठाकरे जी बाड़ा साब के संपत्ति के उत्तराधिकारी है, विचारों के उत्तराधिकारी नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार की सारी चीज़ें मैंने आपके सामने रखी, ऐसा बड़ा साथ कभी होने नहीं देते और बड़ा साथ ठाकरे ने बहुत प्रश्चवदों में ये कहा था जिस दिन कॉंग्रेस के साथ जाने की नौबत मेरे पास आएगी मेरे शिवसेना की दुकान मैं बन कर दूँगा ऐसा उन्होंने कहा था अब उनके बेटे ने कॉंग्रेस से साथ हाथ तो मिला ही मिला लिया पोस्टर पे पंजा और सबसे बड़ी बात ये है कि अब उद्धो ठाकरे जी बहुत फक्र के साथ कहते कि मातोश्री के इलाके से कॉंग्रेस की उम्मिद्वार खड़ी है मैं उसके पंजे का बटन दबाने वाला हूँ ये ब्रासाब ठाकरे जी के विचारों के उत्तरादिकारी नहीं है ये उनके विचारों को तोड़ने वाले ठेस पोचाने वाले व्यक्ति है पाकिस्तान को एक परसेप्शन बिल्डिंग में फाइदा करना है आप कैसे देखता है मुंबई में इतनी इलस्परेट कुशी सुरी है देखें मैं ऐसा मानता हूँ कि ये बहुत ही उच्छी राजनीती है 2008 की घटना है जब मुंबई पर कसाब और दस आतंक वादियों ने हमला किया था 2008 से लेकर 2014 तक देश में भी और प्रदेश में भी कॉंग्रेस की सरकार थी और आज चलकर चुनाओ की राजनीती के लिए और वुटो के तुष्टी करण के लिए ये लोग उजवल निकम जैसे वेक्टी पर आरोप लगा रहे है उजवल निकम उस वेक्टी का नाम है जिसने मोदी जी की मदद से अमरीका में जाकर डेविड हेडली की जो साक्ष है उसको रिकॉर्ड करके उसको आनलाइन करके और उसके माध्यम से पाकिस्थान ने किस प्रकार से ये प्लॉट तयार किया और कसाब किस प्रकार से दोशिये ये कैसा शड़ेंत्र था इस प्रकार से पूरे पाकिस्तान को इंटरनेशनल कम्यूनिटी के सामने एक्स्पोस किया हमारे कॉट ने निरने दिया हाई कोट ने उसको कायम रखा सुप्रीम कोट ने कायम रखा और कसाब को फासी मिली इनको चिंता हमारे शहीदों की नहीं है जब ऐसी बात करते है तो जिनोंने हमारे लिए शहादत दी चाहे वो हेमंत करकरे जी हो चाहे वो हमारे तुकारा मौम्बबे हो चाहे हमारे काम्टे जी हो चाहे सडसकर जी हो इन सब की शहादत पर एक प्रश्ण खड़ा करने का काम कॉंग्रेस कर रही है इस से शरमनाक बात कोई हो नहीं सकती इस चुनाओने सप्ष्ट कर दिया है कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया अलाइंस अजमल कसाथ के साथ और हम कर दो अलाग अलाग कम से कम नहीं हुआ करती उनके लिए बड़ी चुनोती है कि जो शुष्णा उद्धोवाला साफ ठाकरे पार्टी वो शुष्णा इकना शिंदेजी की और आप लोग आपस में एक दूसरी के खिलाब बयान बाजी करें तो हिंदू मत दाता जो है तो आ उद्धो ठाकरे जी को हिंदू वोट चाहिए ही नहीं उन्होंने एस पश्ट कर दिया है कि मैं केवल मुस्लिम मतों के तुष्टी करण से चुनकर आने वाला हूं उसी प्रकार कि उनकी करतूते आज हमको दिखाई पड़ रही है कॉंग्रेस से जादा तुष्टी करण आ चिंता है और हमारा एक बात हमारी पकी है हम यह मानने वाले लोग है प्रहदे करेंग कि यह देश तूटा इस देश का बटवारा केवल अपीजमेंट के कारण हुआ है हम दूसरा बटवारा इस देश का नहीं होने देंगे लेकिन वोटों के लालची फिर एक बार उसी अपीजमेंट के भरोसे इलेक्शन जीतना चाह रहे है हिंदों के ध्यान में आ रहा है देश में दाज़ती के चानक के अमिच्छा जी कहे जाती है प्रदेश में समय थाज़ती बौवार को बहुत बड़ा देश में पास्ते इजदर से उडया करते लिए अब वो टैग आपके साथ जुटता ज़ता जाए आप महरा को इज़र उदर करते हैं इस बार में लोगों क मैं कोई चानक के नहीं हूँ और मैं राजनिती की शत्रंच को खेलना वोगरा ये सारी बाते में करता नहीं हूँ मैं मेरी पार्टी का बहुत लॉयल सोल्जर हूँ और अपनी पार्टी के लिए सर्वस्व दे सकता हूँ और वो ही मेरी ताकत है कि जो ऐसे वातावरण में भी मुझे जिंदा भी रखती है और मुझे विजय भी दिती है मेरे खिलाफ जितने शड़यंत्रों होते हैं, मेरे पार्टी के खिलाफ जितने शड़यंत्रों होते हैं, ये सारे शड़यंत्रों का परदा फाश करके, मैं उन पर विजय पाता हूँ, मैं चानक के नहीं हूँ, मैं पार्टी का एक सीधा साधा कारे करता हूँ. जो भी लोग आपसे जुड़े रहे हैं सालों से कई द्रश्कों से मुंबई के खास करके उनकी मन में बहुना थी कि जब हिंदुत के नाम पर शिंजन सब आपके साथ आही गए थे बाचपावी थी मजबूत थे दोनों सरकार्स था ही थी तो ऐसे में अजीत पवार को साथ ज आइसोलेट किया जाता है तो उस समय आइसोलेट करने वाली ताकतों को जवाब भी देना पड़ता है और जिस प्रकार से इंडी अलायंस हमको आइसोलेट करने की कोशिश कर रहा था और विशे शुरुप से मोधी जी को आइसोलेट करने की कोशिश कर रहा था ऐसे समय जब NCP में नीजी करणों से पारिवारी करणों से तूठ हुई अजित पवार जी के द्यान में आया कि पार्टी उनके साथ नहीं हो सकती पार्टी शरत पवार जी अपनी बेटी को ही देंगे वो कितनी मेनत कर ले और वो बहार आये तो निश्यत रुप से हमको अंको एक मौका था इस आईसोलेशन को तोड़ने का तो हमने उनको साथ में ले लिया और मुझे नहीं लगता कि उसके करण कोई वोटों पर असर होगा लोग भी जानते हमने उनको साथ में क्यों लिया है और लोगों को मोधी जी को चुनकर लाना है मोंबई जी को वोट देना लोग हमको वोट देंगे मुंबई करो के मन में मोदी मुंबई करो के घर में मोदी मुंबई कर मोदी जी को इतना चाहते है कोई केंडरेट देखने वाला नहीं है यहाँ पर दो प्रकार के गुड तैयार हूए है एक मोधी जी को प्रधान मंत्री बनना चाहता है वो मोधी जी के लिए वोट दे रहा है जो राहूल गांदी को प्रधान मंत्री बनना चाहता है वो राहूल गांदी के लिए वोट दे रहा है लेकिन मोधी जी को प्रधान मंत्री देखना चाहने वालों की संख्या राहूल ग बना रहेगा और हम निश्चित रूप से सीटों का बटवारा कर लेंगे सब्सक्राइब अपने साथ लेके घूम रहे अपने साथ लेके घूम रहे हैं उत्रप्रद्यश गए शामतर मुंबही भी आने की संभावना है उनकी तो किस तरीके से देखते हैं एक पार्टी जिसमें इतने बड़ बड़े मार्वडन रख करके रादी शुदी अब एक महिला के साथ मार्पीट करें उनकी राजस्वा सांसर है उनके आवपी को सीवाव में साथ में के घूम रहे हैं देखिए बहुत ही सिरियस बात है मुख्यमंत्री के निवास्थान पर और मेरी जानकारी जहां तक है मुख्यमंत्री निवास्थान पर मौजूद थे ऐसे समय उन्ही के पार्टी के महला सांसत के साथ उनका सबसे करीबी व्यक्ति मार्पिट करें फिजिकल एब्यूज करें और उसके ओपर मुख्यमंत्री मूँ भी न खोले और इंडी गडबनन ऐसी चुप्पी साथ कर बैढ़ जाए कल तक जो महलाओं की दुहाई देते थे, कल तक जो महला अत्याचरों की बात करते थे अब सब के मुँ बंद अब कोई बोलना नहीं चाहता यह दोगली राजनिती है झाल झाल